हेलो फ्रेंड्स, गाइस आप सबके रिजल्ट्स आ चुके हैं। First of all many many congratulations to all of them who qualified as chartered accountants and CA finalist this time. Guys ये हफ्ता, ये दिन लौट के वापस नहीं आने वाला है। बहुत पार्टी करनी है, बहुत एंजॉय करना है अगले 3-4 दिन कम से कम, because this is a lifetime achievement जो आपने आज अचीव करी है, राइट। अब मैं गाइस सबसे पहले उनसे बात करना चाहता हूँ जिनका इस बार क्लियर नहीं हो पाया है, क्या उसके कारण रहे थे और क्या आपको अब Next Steps करने चाहिए। सबसे पहले मैं उनसे बात करूंगा इस वीडियो में और उसके बाद उनसे बात करूंगा जिनका क्वालिफाई हो गया है in this particular attempt, right guys. तो सबसे पहले शुरू करते हैं। अगर आपका रिजल्ट पॉजिटिव नहीं था फ्रेंड्स, तो आप कौन सी कैटेगरी में फॉल करते हैं या आपको असेस करना है और उसके आगे आपको क्या स्टेप्स लेने हैं वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। अगर गाइस आप कहते हो कि आपकी तैयारी पक्की नहीं थी, अगर तैयारी थोड़ी सी कच्ची थी हमारी, हमको ये बात पता है कि we didn't give our 100%, हमने अपना 100% नहीं दिया इस अटेम्प्ट में, तो हमें सब भूल के इस रिजल्ट को एक्सेप्ट करना है और फटाफट से पढ़ाई में लग जाना है। Leave everything and get back to study. This is the only thing. हमको नहीं सोचना रिजल्ट के बारे में, क्योंकि हमें पता है कि हमारी तैयारी टू द मार्क नहीं थी, हमने शायद रिटन प्रैक्टिस नहीं करी थी, हमने अप्रोप्रिएट रिविजन्स नहीं करे थे, हमने मॉक टेस्ट पेपर या फिर प्रीवियस अटेम्प्ट पेपर लिख के प्रैक्टिस 3 आवर्स के एग्जाम एनवायरनमेंट में नहीं करे थे, इसलिए हमारी तैयारी कच्ची थी और हमें वापस से तैयारी में लग जाना चाहिए। अगर आप इस कैटेगरी में हैं, अगर आपको पता है कि हाँ हमारी 100% तैयारी नहीं थी, तो कोई दिक्कत नहीं है, we accept this result and we'll get back to work, right. अगर आप कैटेगरी नंबर 2 में आते हैं जिसमें आपकी तैयारी पक्की थी गाइस, आपके अटेम्प्ट्स भी लेस देन 3 हैं, तो आपको ये देखना है कि क्यों हमारा ऐसा केस था कि हमारा रिजल्ट जो है पॉजिटिव नहीं आया। वो आप इवैल्यूएट कैसे करोगे? सबसे पहले अपनी आंसर कॉपीज मंगवाइए, देखिए कि आपके हिसाब से आपको क्या लग रहा था कि इतने नंबर मेरे आने चाहिए थे इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में और इतने मार्क्स इंस्टीट्यूट ने हमको दिए हैं। नंबर 2, क्या हमने रिटन प्रैक्टिस करी थी, क्या हमने प्रीवियस अटेम्प्ट के पेपर्स और मॉक टेस्ट पेपर्स को लिख के एग्जाम एनवायरनमेंट में सॉल्व करा था? कम से कम हर सब्जेक्ट के क्या हमने 3 पेपर अपने हाथ से दिए थे एग्जाम एनवायरनमेंट में? इफ नो, तो हमको वो काम करना है। एंड नंबर 3, क्या हम पूरे 100 मार्क का पेपर अटेम्प्ट करके आए थे या नहीं? क्या हमने ये 3 काम किए थे? ये हमको यहाँ पे इवैल्यूएट करने हैं और उसके बाद फिर हमको अगले अटेम्प्ट की तैयारी करना शुरू कर देना है, प्रोवाइडेड हमारे 3 से कम अटेम्प्ट हुए हैं अभी तक और हमारे हिसाब से हमारी तैयारी अच्छी थी, तो हमको ये स्टेप्स फॉलो करना है। Number 1, get your answer copies. Number 2, written practice of प्रीवियस अटेम्प्ट पेपर्स और mock test minimum 3 पर सब्जेक्ट। एंड नंबर 3, आपको ये देखना है कि क्या आप 100 मार्क का पेपर अटेम्प्ट कर पा रहे हो या नहीं, राइट। तो अगर आप इस कैटेगरी में हैं तो ये स्टेप्स आपको करने हैं और पढ़ाई में फटाफट लग जाना है, राइट। नंबर 3 भी यही केस है कि आपके 3 से ज्यादा अटेम्प्ट हो गए हैं लेकिन 5 से कम अटेम्प्ट है। अगर आपके 5 से कम अटेम्प्ट है और बॉर्डर लाइन केस है, बॉर्डर लाइन केस है कि यानी कि 200 नंबर चाहिए थे, 190s में है आपके मार्क्स, तो आप जो मैं आगे बताने वाला हूँ वो आपको फॉलो करना है। या फिर आपका एक ग्रुप क्लियर है और एक ही ग्रुप बचा हुआ है तो भी आप इस कैटेगरी में आएंगे। क्या बोला मैंने कि अगर आपके 5 से कम अटेम्प्ट है और आपका बॉर्डर लाइन केस है यानी कि 190s में मार्क्स हैं, या फिर आपका एक ग्रुप क्लियर्ड है, एक ग्रुप बचा हुआ है, तो आपको इस कैटेगरी में आना और वही स्टेप फॉलो करने हैं जो मैंने कैटेगरी 2 के लिए बताए। Get your answer copies, attempt 100 marks का पूरा पेपर और आपको रिटन प्रैक्टिस करनी है, राइट। आपको कोई टेंशन नहीं लेनी कि मेरे पेपर क्यों नहीं क्लियर हो पा रहे, मेरी तैयारी पक्की रहती है, मैं हमेशा बॉर्डर लाइन पे क्यों रह जाता हूं, या फिर मैं इस बार बॉर्डर लाइन पे क्यों रह गया हूं। कोई बात नहीं, लक का भी फैक्टर हो सकता है, इंस्टीट्यूट का भी फैक्टर हो सकता है, बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, लेकिन हमको सबको भूल के आज एक्सेप्ट करके वापस तैयारी पे लगना है और ये 3 काम करना है जो मैंने 3 काम बोले हैं, प्रोवाइडेड आपके अटेम्प्ट 5 से कम है और आपका बॉर्डर लाइन केस है या फिर सिंगल ग्रुप केस है, राइट। क्या बात समझ आई है? बात करते हैं गाइस जिनके 5 से ज्यादा अटेम्प्ट हो गए हैं, बॉर्डर लाइन केस भी नहीं है और हाँ हम अटेम्प्ट पे अटेम्प्ट अटेम्प्ट पे अटेम्प्ट दिए जा रहे हैं। मेरा गाइस ये कहना है, एक बार हमको बैठ के सोचना पड़ेगा कि क्या हम सही पाथ पे हैं। 5 अटेम्प्ट का मतलब होता है गाइस 2.5 साल। हम 2.5 साल एक लेवल ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंसी पे इन्वेस्ट कर चुके हैं, चाहे वो फाइनल लेवल हो चाहे वो इंटरमीडिएट लेवल हो। हम अपनी जिंदगी का सिग्निफिकेंट टाइम यहाँ पे लगा चुके हैं। हमको एक बार बैठ के सोचना पड़ेगा कि क्या हमारी पोजीशन है, क्या हम कोई ग्रुप क्लियर कर पा रहे हैं, क्या हमारा कोई बॉर्डर लाइन केस रहता है, क्या हमारे पास एग्जेम्पशंस है और हम क्लियरेंस के बहुत करीब हैं, क्या हमने पहले वाले 3-4 अटेम्प्ट ऐसे ही नेग्लिजेंटली दे दिए थे और अभी हमने सीरियसली पढ़ना शुरू किया है, क्या हमारी चीज है, या फिर क्या चार्टर्ड अकाउंटेंसी सीए हमारे लिए बना भी है या नहीं बना, ये हमको एक बार सोचना पड़ेगा। और हमको एक टाइमलाइन डिसाइड करनी पड़ेगी कि मैक्सिमम मैं अगले 2 अटेम्प्ट दूंगा, अगर सीए हुआ तो ठीक, नहीं तो मैं कुछ और करने चले जाऊंगा। ऐसी एक टाइमलाइन हमको यहाँ पे सोचनी पड़ेगी। आपको बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे, ऐसे रोल मॉडल्स मिल जाएंगे जो कहेंगे कि हमने 10-15 साल में जाके सीए क्लियर किया। नंबर 1 गाइस, एक तो वो एक्सेप्शनल केस है, बहुत ही कम है ऐसे जिन्होंने सीए आपका 10-15 साल लगा के फिर क्लियर वो कर पाए। और नंबर 2, उसके बाद क्या, उनसे पूछिए कि आपको कितने पैकेजेस जॉब में मिल रहे थे और क्या आपका करियर ग्रोथ रही आफ्टर इन्वेस्टिंग 15 इयर्स और लेट्स से 12 इयर्स इन in one course. क्या हम सीए के अलावा दूसरे किसी पाथ के थ्रू भी उस ग्रोथ रोल तक जा सकते हैं या नहीं, ये आपको सोचना है। मैं ये नहीं कह रहा कि सीए बनने के बाद वो सक्सेसफुल नहीं हुए होंगे, बिल्कुल हुए होंगे, लेकिन क्या हमको 12-15 साल लगाने हैं या फिर हम कोई और पाथ के थ्रू भी वो सक्सेस अचीव कर सकते हैं, ये हमको सोचना पड़ेगा अगर हमारे अटेम्प्ट 5 से ज्यादा हो गए हैं तो, राइट। तो this is one thing which you need to decide कि आप कौन सी कैटेगरी में हैं, और आगे के स्टेप्स मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए कि आपको क्या करने हैं, जरूर से सोचिएगा एक बार। और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर आपका बॉर्डर लाइन केस था, 3 से कम अटेम्प्ट थे, इस बार क्लियर नहीं हो पाया, अगली बार डेफिनेटली होगा, प्रोवाइडेड आप ये 3 चीजें करते हैं, राइट। गाइस मैं बात करने वाला हूं उन लोगों से जिनके आज रिजल्ट्स आए हैं, 5 जुलाई को उनके रिजल्ट्स आए हैं and they have become either qualified chartered accountants और सीए फाइनलिस्ट। मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, अब यहां से आपकी प्रोफेशनल जर्नी शुरू होने वाली है, आपका करियर शुरू होने वाला है, वेदर इट इज जॉब और आर्टिकलशिप, रोज आपके इंटरव्यूज होने वाले हैं, भर भर के उसमें कंपटीशन भी होने वाला है, लेकिन बहुत मजा आने वाला है बिकॉज यहां से हमारी प्रोफेशनल जर्नी जो है वो शुरू होने वाली है। और मेरी एडवाइस हमेशा हर किसी को यही रहती है कि you should you should try to start your career from the top places, from the top brands and MNCs। चाहे आप जॉब के लिए जा रहे हैं, चाहे आप आर्टिकलशिप के लिए जा रहे हैं। और जो स्टूडेंट्स आर्टिकलशिप को सीरियसली नहीं लेते हैं, ट्रस्ट मी गाइस, आपको बहुत रिग्रेट होने वाला है आफ्टर क्वालिफिकेशन। आपको लगेगा कि मैंने क्यों अपनी आर्टिकलशिप अच्छी जगहों से नहीं करी, क्यों हमने अच्छा एक्सपोजर नहीं लिया, इसके लिए आप बहुत रिग्रेट करने वाले हो। आप ये रिग्रेट ना करो, इसलिए आज आपको अच्छी जगह से आर्टिकलशिप करनी है अगर आप सीए फाइनलिस्ट हैं तो। और अगर आप जॉब के लिए जा रहे हैं गाइस, तो yes, you have to start from the top places, from the top MNCs, ताकि हमारा पैकेज भी अच्छा हो और हमारी ग्रोथ भी फ्यूचर में अच्छी रहे। तो यहां से आपके डेली इंटरव्यू शुरू होंगे और अब आपको रिजल्ट्स के बाद क्या 5 काम करने हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस करने आया हूं। सबसे पहले तो पार्टी करनी है गाइस, वो तो हम करेंगे एक हफ्ते तक। उसके बाद आपको क्या 5 काम करने हैं फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। Number 1, you have to decide your dream profile. कौन से डोमेन में आपको जाना है, कौन सी फील्ड में आपको करियर बनाना है, whether it is statutory audit, whether it is risk advisory, whether it is finance, whether it is taxation, GST, transfer pricing, corporate tax, जिस भी फील्ड में हमको जाना है, हमारी फाइनेंस एंड टैक्सेशन से रिलेटेड प्रोफाइल में कौन सी फील्ड में हमको करियर बनाना है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको करना पड़ेगा। This is point number 1।
पॉइंट नंबर टू, आपको कौन सी कंपनी से अपना करियर शुरू करना है, whether you want to go in the mid size firms और in the top firms like big fours और इन द एमएनसी और इंडस्ट्री, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा। मेरी एडवाइस मैंने आपको बता दी कि आपको टॉप फर्म्स और एमएनसीज के लिए ट्राई करना चाहिए, लेकिन आपको अपनी ड्रीम कंपनी भी अभी डिसाइड करनी पड़ेगी। नंबर थ्री गाइस, ये डिसाइड करने के बाद कि आपकी प्रोफाइल कौन सी है और आपकी टॉप लिस्ट में कंपनीज कौन सी आती है, इसके बाद आपको डिसाइड करना है, इसके बाद आपको प्रिपेयर करना है अपने इंटरव्यूज के लिए, both for technical and for the soft skills round. दोनों ही चीजों के लिए आपको प्रिपेयर करना है, technical as well as communication, right. तो नंबर थ्री पे आगे preparation of interviews. Number four, आपका रिज्यूमे रॉक सॉलिड होना चाहिए, रिज्यूमे एकदम टॉप क्लास होना चाहिए कि कोई एचआर से रिजेक्ट ना कर पाए, और आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल भी उतनी ही अच्छी होनी चाहिए जितना आपका रिज्यूमे होगा, क्योंकि आजकल रेफरेंस चेक के लिए, वेरिफिकेशन के लिए, आपके रिव्यू करने के लिए, प्रोफेशनल जर्नी के लिए आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल जरूर से विजिट करी जाती है बाय ऑल द एचआर। तो आपका रिज्यूमे और लिंक्डइन बहुत ही बढ़िया होना चाहिए और आपको प्रोएक्टिवली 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 अप्लाई करना है, हर तरफ पूरी जान से अप्लाई करना है, सारे रेफरेंसेस को यूज करना है, सारे प्लेटफॉर्म्स को यूज करना है, फॉलो अप ईमेल्स भेजना है और बहुत कुछ करना है while applying for the opportunities. ये पांच काम आपको अब शुरू करना है आफ्टर योर पार्टी, बिकॉज यहां से आपकी प्रोफेशनल जर्नी शुरू हो रही है और जितनी अच्छी आपकी प्रोफेशनल जर्नी रहेगी शुरुआत में, उतनी ही आपकी ग्रोथ आगे अच्छी रहेगी। जितने टॉप प्लेसेस से, टॉप ब्रांड नेम से आप अटैच रहेंगे, जितना अच्छा एक्सपोजर आपको मिलता रहेगा, उतनी अच्छी आपकी लॉन्ग टर्म ग्रोथ रहेगी। इसलिए आपको अच्छे से अच्छी जगह से अपना करियर शुरू करना है, राइट। अब गाइस ये काम आपको करना कैसे है उसकी बात कर लेते हैं। हमने आपके लिए बहुत चीजें आसान कर रखी हैं, काफी लोगों को पता है, मैं फिर भी यहाँ पे बता देता हूं कि आपको जॉब और आर्टिकलशिप के लिए क्या करना है। जो हमने पांच चीजों की बात करी, if you want to decide your domain, we have free career masterclass, free career masterclass on thinkingbridge.in, जहां हमने हर कोर्स का, हर डोमेन का एक एक सेशन, दो दो घंटे का एक एक सेशन जो इन डेप्थ बात करेगा हर फील्ड के बारे में by the experts who have worked there for more than ten years, उनसे रिकॉर्ड करा के आपके लिए डाला हुआ है ताकि आप अच्छी तरह जान पाए कि कौन सी फील्ड आपके लिए बनी है और कौन सी फील्ड के लिए आप बने हैं। जाके वो पांच सेशन देखिए, पांच से ज्यादा सेशन है इनफैक्ट उसमें, आराम से हर फील्ड के सेशन देखिए और बहुत सारी रिसोर्सेज आपको फ्री करियर मास्टर क्लास में मिलेंगी, जहां से आपको ये डिसीजन आप ले पाओगे कि आपको कौन से डोमेन में अपना करियर बनाना है और इंटरव्यू रिलेटेड भी बहुत सारा मटेरियल आपको वहां पे मिलने वाला है। प्लस उस फ्री करियर मास्टर क्लास में we are going to hold many career guidance related live session. अभी अपकमिंग वीक में हमारे हर फील्ड के मेंटोर्स के सेशन, एक्सपर्ट्स के सेशन, हर फील्ड के लाइनअप होने वाले हैं। People who are working at the top places, चाहे वो एफपीएनए जैसी फील्ड हो, एमएनए जैसी फील्ड हो, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग जैसी फील्ड हो, या फिर हमारी ट्रेडिशनल फील्ड हो, internal audit, statutory audit, taxation.
transfer pricing, उन सब के सेशंस आपके अलाइन होने वाले हैं in the coming week, right. Number two, कौन सी कंपनी से शुरू करना है, बिग ब्रांड से शुरू करना है या स्मॉल ब्रांड से शुरू करना है, ये डिसीजन आपको लेना है। स्मॉल फर्म्स में कैसे काम होता है और टॉप प्लेसेस में कैसे काम होता है, वो भी आपको इन फ्री सेशंस को देख के आइडिया लग जाएगा कि टॉप फर्म्स में इस तरीके से काम होता है, क्या मेरे को यहाँ पे जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। मेरी advice, start from the best places. बात करते हैं गाइस कि कैसे प्रिपेयर करना है, जो हमारा अगला सवाल था कि प्रिपेयर कैसे करना है। We have technical master classes for each and every domain. We have technical master classes for each and every domain. आपको पता है thinking bridge पिछले चार साल से इसी मिशन पे, विजन पे काम कर रहा है to bridge the gap between you and your dream profile. हर उस प्रोफाइल का, हर उस डोमेन की आपको कॉम्प्रिहेंसिव मास्टर क्लास मिल रही है जिसमें एंड टू एंड सारे प्रोसीजर्स प्रैक्टिकली कवर्ड है। आप अपने हाथ से यहाँ पे वर्क पेपर्स बनाने वाले हैं, हाथ से अपने ऑडिट प्रोसीजर्स अप्लाई करने वाले हैं, एक एक डिलीवरेबल तैयार करने वाले हैं क्लाइंट का by working on your laptops. ये है हमारी टेक्निकल MasterClasses जिसपे 25% ऑफ चल रहा है इंडिविजुअल कोर्सेज पर और 40% ऑफ चल रहा है हमारे कॉम्बोज पे। तो अप टू 40% ऑफ आपको यहाँ पे मिल जाएगा ना टेक्निकल MasterClasses. और अगर आप resume preparation, LinkedIn master class और सॉफ्ट स्किल्स की प्रैक्टिस के लिए आना चाहते हैं, उसके बारे में सीखना चाहते हैं कि आपको अपना कम्युनिकेशन कैसे इंप्रूव करना है, एचआर राउंड्स कैसे क्लियर करना है, रिज्यूमे कैसे बनाना है, लिंक्डइन प्रोफाइल कैसे बनानी है, तो we have the interview master class for you. इस पे भी आपको 25% ऑफ मिल जाएगा, राइट। तो ये चीज हमने आपके लिए कर रखी है, वन स्टॉप डेस्टिनेशन, सारी चीजें आपके लिए यहाँ पे हमने thinking bridge पे ए टू जेड सब कुछ best quality by the industry experts हमने यहाँ पे आपके लिए बनाया हुआ है। लास्टली सबसे इंपॉर्टेंट गाइस, जिसको आपको अभी करना है, वीडियो के बाद इमीडिएटली आपको करना है, इस बार फ्री Placement प्रोग्राम। हमने अपनी प्लेसमेंट टीम बनाई हुई है गाइस, और कौन-कौन से अपॉर्चुनिटीज हमने आपके लिए यहाँ पे लाइव कर रखी हैं। More than 15 opportunities as I said are live over here. Top companies like Doctor Reddy, India's number 1 pharma company, Anand Rathi जो कि इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में बहुत बड़ा नाम है, Utkarsh bank, KV bank, S S Kothari top 10 firm, JC Bhalla top 10 firm, Dewan PN Chopra, Talati and Talati, ये सारी फर्म्स एंड कंपनीज आपकी यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज लाइव हैं, which is completely free of cost for articles as well as for qualified chartered accountants. CAs आपके लिए बहुत सारी जॉब्स हैं यहाँ पे एंड आर्टिकल्स आपके लिए बहुत सारी आर्टिकलशिप अपॉर्चुनिटीज है। Everything is free of cost. जाइए उसमें एनरोल करिए, कम्युनिटी का पार्ट बनिए, अप्लाई करिए जिस भी अपॉर्चुनिटी में आप जाना चाहते हैं।
We will forward your resume to each and every opportunity और वहां पे आपका स्टेटस भी आता जाएगा about the short listing. Thinking bridge placement program जरूर से अभी के अभी इनरोल कर लीजिए, राइट। इसके अलावा लिंक्डइन और कैंपस की बात हम करेंगे आगे की वीडियोस में कि लिंक्डइन पे आपको कैसे जॉब्स में अप्लाई करना है और कैंपस जो आपका सीए का आने वाला है उसमें आप जॉब्स के लिए कैसे अप्लाई करेंगे। तो ये सारे काम हमने आपके लिए कर रखे हैं, राइट। और एक चीज मैं आपको और देने वाला हूं इस वीडियो के साथ, जो लोग यहां तक एंड तक पहुंच गए उनके लिए एक छोटा सा gift, list of top firms and MNCs मैंने आपके लिए कंपाइल करी हुई हैं जो आर्टिकलशिप के लिए और जॉब के लिए दोनों के लिए आती हैं, चाहे कैंपस में चाहे off campus. Top firms and MNCs and companies की मैं आपको लिस्ट देने वाला हूं। कुछ आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रही होंगी, plus there are more than 130 companies who hire chartered accountants actively, plus who search for articles in their respective companies. तो वो दोनों लिस्ट मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, फर्म्स की भी और कंपनीज की भी, ऑन आवर टेलीग्राम ग्रुप, जिसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। एक्सक्लूसिव WhatsApp Communities भी हमने आपके लिए बनाई हुई हैं, वो भी ज्वाइन कर लीजिए। मैं वहां पे भी लिस्ट को डाल दूंगा और हमारे साथ जुड़ जाइए। बहुत सारे सेशंस हम करने वाले हैं कमिंग वीक्स में और भर भर के आपको Placement अपॉर्चुनिटीज, MasterClasses सब कुछ इसी प्लेटफॉर्म पे मिलने वाला है for qualified CAs as well as for all the CA finalists. I wish you all the best for your career ahead. और guys मेरे साथ जुड़े रहिए and I'll make sure that you land in your dream profile. Thank you very much for watching this video. अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं गाइस तो जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। I'll see you in the next video.